हेलो एवरीवन, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है which of the following are isoelectronic species those have the same number of electron. देखो isoelectronic species का मतलब ही हो गया कि जिसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम रहे उसको आइसो इलेक्ट्रॉनिक बोलते हैं, ठीक है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक का मतलब होता है have same number of electrons, ठीक है। अब हम लोग एक एक करके सब में देखते हैं कि कहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। अगर Na प्लस की बात की जाए तो सिंपल सी समझो, पहले Na का समझो। Na का एटॉमिक नंबर होता है 11, ठीक है। अब एटॉमिक नंबर 11 है, इसका मतलब है कि इसमें 11 इलेक्ट्रॉन है, 11 प्रोटॉन है, क्योंकि एक फॉर्मूला होता है एटॉमिक नंबर, मतलब कि Z equals to P equals to E। Neutral atom के लिए यही होता है, न्यूट्रल एटम के लिए। न्यूट्रल मतलब कि जिसपे कोई चार्ज ना हो, तो जो एटॉमिक नंबर होता है वही नंबर ऑफ प्रोटॉन होता है, वही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। तो इसके पास 11 इलेक्ट्रॉन है, 11 प्रोटॉन है। अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 281 होता है। ये क्या करता है, ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए जब एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करता है तो इस पे प्लस चार्ज आता है। प्लस चार्ज आने में ये इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, तो इलेक्ट्रॉन 11 से कितना हो जाता है, 10 हो जाता है। तो हमारे पास Na प्लस पे कितना इलेक्ट्रॉन है, 10 इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं K प्लस की। K सेम पोटेशियम की तरह होता है, लेकिन इसका एटॉमिक नंबर 19 होता है। Electronic configuration 2881। Plus charge का मतलब है एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है, तो ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देगा तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे, 18 इलेक्ट्रॉन, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं Mg2 प्लस की, Mg2 प्लस मैग्नीशियम का होता है एटॉमिक नंबर 12, ठीक है, और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 282, 2 प्लस है यहाँ पे, 2 प्लस का मतलब है दो इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है। दो इलेक्ट्रॉन जब डोनेट कर देगा इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे, 10 इलेक्ट्रॉन। फिर Ca2 plus, Ca2 plus same calcium का एटॉमिक नंबर होता है 20, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 2882। इस पे भी 2 प्लस है, 2 प्लस का मतलब है दो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर दिया, बचा कितना इलेक्ट्रॉन इसके पास, 18 इलेक्ट्रॉन, ये 18 इलेक्ट्रॉन हो गया। फिर हमारा सल्फर 2 माइनस, सल्फर का एटॉमिक नंबर होता है 16, 16 का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन 26। अब यहाँ पे 2 माइनस है, 2 माइनस का मतलब है दो इलेक्ट्रॉन और एक्सेप्ट कर लिया, तो दो इलेक्ट्रॉन और इसमें ऐड हो जाएगा, तो पहले से 16 था, दो और ऐड हो गया 18 हो जाएगा, तो ये 18 इलेक्ट्रॉन हो गया। और आर्गन, आर्गन का एटॉमिक नंबर होता है 18, और इसमें कोई इलेक्ट्रॉन ऐड नहीं हुआ, ना ही इससे डोनेट किया गया, तो इसके पास 18 इलेक्ट्रॉन ही है। तो अब सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहाँ कहाँ पे है हम लोग देख सकते हैं। तो सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कहाँ पे है, के प्लस 18 इलेक्ट्रॉन है, सी ए टू प्लस इसमें भी एटीन इलेक्ट्रॉन है, एस टू माइनस इसमें भी एटीन इलेक्ट्रॉन है, और आर्गन, ये ये चारों आइसोइलेक्ट्रॉनिक है। इसके अलावा Na प्लस और Mg2 प्लस ये दोनों आइसोइलेक्ट्रॉनिक है। ये एक ग्रुप बन रहा है, यहाँ पर इस दोनों में टेन electrons है और यहाँ पर इन सभी में, इन सभी में एटीन electrons है। ये सभी आइसोइलेक्ट्रॉनिक हो गए, ये दोनों आइसोइलेक्ट्रॉनिक हो गए। आई होप ये क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। That's all, thank you.